Hello friends, welcome to my channel. Friends देखिए, आज मैं आपको ये एक सिंगल कलर की डिजाइन बताने वाली हूँ। बहुत ही इजी डिजाइन है, थोड़ी सी जाली वाली डिजाइन है। आप इसको gent sweater, ladies sweater, cardigan, muffler किसी में भी बना सकती हैं। ये इसका राइट साइड है और ये इसका रॉन्ग साइड है। तो ये देखिए, ये बहुत ही इजी है बनाने में भी। ट्वेल्व रो का पैटर्न है, यानी कि बारह सिलाइयों में ये डिजाइन हमारी बनके कंप्लीट हो जाएगी। और एट के मल्टीपल आप इसमें फंदे लीजिएगा, प्लस वन करिएगा और प्लस टू करिएगा एज स्टिच के लिए। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। तो ये देखिए, मैंने इसमें एट के मल्टीपल फंदे लिए हैं, प्लस वन प्लस टू करके मैंने टोटल नाइनटीन फंदे रखे हैं। फर्स्ट रो से बनाना स्टार्ट करेंगे तो फर्स्ट रो में देखिए, पहला फंदा उतार लेंगे, दूसरा फंदा सीधा बीनेंगे, ऊन आगे करेंगे, तीन फंदे हम उल्टे बीनेंगे, एक, दो, तीन। यहाँ से ये, यहाँ से आप ये पैटर्न, ये दो फंदे के बाद आप रिपीट पैटर्न मान के चलिए। तो ये देखिए, तीन उल्टा हमने बीना और एक सीधा, तो इतना हम लास्ट तक बीनेंगे, तीन उल्टा एक सीधा। फर्स्ट रो है ये, देखिए एक, दो, तीन, ऊन पीछे करके एक सीधा, ऊन आगे, एक, दो, तीन, ऊन पीछे एक सीधा, फिर ऊन आगे करेंगे, देखिए एक, दो, तीन, ऊन पीछे करके सीधा, और ये किनारे का एज स्टिच है, इसको भी हम सीधा बीनेंगे। ये देखिए, पहली सिलाई हो गई हमारी। दूसरी सिलाई पूरा हम बिन के उल्टा उल्टा कंप्लीट करेंगे। तो पहला फंदा उतार के देखिए, पूरी सिलाई हम इस तरीके से उल्टा उल्टा बिन लेंगे। सेकेंड रो है ये। ये देखिए, अब थर्ड रो हम जो बनाएँगे, सेम फर्स्ट रो की तरह पहला फंदा उतार के एक फंदा सीधा बिन लेंगे, ऊन अपनी तरफ करेंगे। अब पूरी सिलाई देखिए, यहाँ से रिपीट पैटर्न है हमारा, तो दो, तीन और एक सीधा, तीन उल्टा एक सीधा हम बनाएँगे। देखिए, तीन उल्टा और एक सीधा।
तीन उल्टा, एक सीधा, तीन उल्टा, एक सीधा और लास्ट वाला एज स्टिच सीधा। उल्टे तरफ़ से फिर से पूरा उल्टा उल्टा बिन लेंगे। ये देखिए, चौथी सिलाई भी हमारी कंप्लीट हो गई, यानी फोर्थ रो हमने बना लिया। फिफ्थ रो में देखिए, अब हमारी डिज़ाइन है जो स्टार्ट होगी। तो पहला फंदा हम उतार लेंगे। अब देखिए, ये जो सीधा फंदा है, स्टार्टिंग के फंदे जो हैं, इसको हम आप कैसे भी दो का एक ऐसे कर सकती हैं। ये देखिए, दो का एक हमने कर दिया। अब यहाँ पे ये देखिए, ऊन हम इस तरह से सिलाई पे लपेट के जाली बना लेंगे, क्योंकि हमने यहाँ दो का एक किया है। अब एक फंदा हम सीधा बीनेंगे। यहाँ पे देखिए, पहला फंदा उतार लिया, दो का एक किया, एक फंदा का जाली बनाया, एक सीधा बीना। अब फिर से जाली के लिए इस तरह से सिलाई पे फंदे लपेट लेंगे। और अब नेक्स्ट तीन फंदों को आप ध्यान से देखिएगा। ये पहला फंदा, दूसरा फंदा, इसको हम ऐसे दोनों को इस तरह से, जो सीधा फंदा हमारा है वहाँ से ऐसे इसको उतार लेंगे। इसको यहीं रखेंगे। अगला फंदा हम सीधा बिन लेंगे इस तरह से, जो तीसरा फंदा है, और इन दोनों फंदों को, ये देखिए, इन दोनों फंदों को इसके ऊपर से ऐसे गिरा देंगे। अब फिर से ऐसे जाली बनाएँगे। यहाँ पे देखिए जो तीन उल्टा था उसका एक उल्टा फंदा हमारा इधर आ गया। अब बीच वाला जो फंदा है उसको हम सीधा बीनेंगे। उन सिलाई पे फिर से लपेटेंगे, जाली बनाएँगे। फिर देखिए सेम रिपीट करेंगे, दो फंदा इस तरह से उतार लेंगे, तीसरा फंदा सीधा बिन देंगे और इन दो फंदों को हम इस पर से देखिए दोनों फंदों को इस फंदे से ऐसे ऊपर से करके गिरा देंगे और फिर सिलाई पे फंदे लपेट के एक सीधा। तो इस तरह से देखिए जो दो दो जालियाँ बनती जा रही हैं, ये जो दो फंदे हम घटा रहे हैं ये हमारा फंदा जाली बनाने से कवर हो जाएगा। फिर सिलाई पे फंदा लपेटेंगे, फिर देखिए रिपीट पैटर्न अपना करेंगे, दो फंदा ऐसे सिलाई पर उतार लेंगे, अगला फंदा सीधा बीनेंगे और इसके ऊपर से इन दोनों फंदों को हम ऐसे गिरा देंगे। सिलाई पे फंदे लपेटेंगे, एक सीधा, फिर सिलाई पे फंदा लपेटेंगे। अब ये देखिए ये किनारे के दो फंदे बचे हैं तो इनको हम इस तरह से आप इधर को कर दीजिए ऐसे, ये दो का एक, जैसे भी आपको इजी लगे, नहीं तो आप किनारे के फंदों को इस तरीके से भी दो का एक कर सकती हैं। और ये लास्ट फंदा सीधा।
सिक्स रो यानी कि छठवीं सिलाई पूरा उल्टा उल्टा फिर से बिन लेंगे। तो ये देखिए जो ऐसे है, ये जो जाली है इसको भी आप इस तरीके से बिन लीजिए। ये जो जाली है इसको हम बिन लेंगे इस तरह से। सिक्स रो यानी कि छठवीं सिलाई भी हमारी कंप्लीट हो जाएगी। ये देखिए अब हमारी जो डिजाइन है देखिए थोड़ी सी चेंज हो जाएगी। ये देखिए ये पहली लाइन हमने बना ली, अब हमारा ये लाइन कंप्लीट होगा, ये बनेगा। तो इसके लिए अब देखिए हम क्या करेंगे, पहला फंदा उतार के ऊन आगे करेंगे। अब यहाँ से एक और ये जो जाली वाला फंदा है दो, ये हम उल्टा बीनेंगे, ऊन पीछे करेंगे और ये जो एक फंदा हमने बीच में सीधा बिना था इसको हम इसी तरह से सीधा बिन देंगे, ऊन आगे करेंगे। अब देखिए ये जो हमने घटाया था इसके पहले और इसके बाद वाला, इन तीनों फंदों को उल्टा बिनेंगे और एक सीधा बिनेंगे। यहाँ से अब हमारा जो डिजाइन है वो रिपीट होगा। ये पहला फंदा हमने सीधा बिन उतार लिया तो उल्टा एक सीधा। इसके बाद अब देखिए ये तीन सीधा, सॉरी तीन उल्टा एक सीधा, इसको हम रिपीट करेंगे पूरा लास्ट तक। ये देखिए तीन उल्टा एक सीधा, ऊन आगे करके तीन उल्टा एक सीधा, ऊन आगे करके। अब ये लास्ट है तो स्टार्टिंग में हमने दो उल्टा रखा था तो यहाँ पे भी ये दो उल्टा ऊन पीछे करके एज स्टिच जो हमारा है उसको हम सीधा बिन देंगे। फिर से ये हमारी आठवीं सिलाई है, पूरा उल्टा उल्टा बिन लेंगे। ये देखिए नाइन्थ रो फिर से सेवेंथ रो की तरह ही रिपीट करेंगे। पहला फंदा उतार के ऊन आगे, दो उल्टा और एक सीधा। इसके बाद अब हम अपना रिपीट पैटर्न करेंगे फिर से। तो अब देखिए तीन उल्टा एक सीधा। तो ये देखिए इस तरीके से अब आएगा हमारा पैटर्न। अभी तक हमने ये बनाया था सीधा तीन उल्टा के बाद, अब हमारा यहाँ पे सीधा है और ये उल्टा बन रहा है। ऊन आगे तीन उल्टा एक सीधा, तीन उल्टा एक सीधा, लास्ट का दो उल्टा और ये एज स्टिच जो हमारा है वो सीधा। रॉन्ग साइड से फिर से पूरा उल्टा उल्टा बिन लेंगे। ये देखिए दसवीं लाइन यानी कि टेंथ रो हमने बना ली। अब यहाँ से ये देखिए, ये देखिए एक फंदा सीधा, दूसरा फंदा, दूसरा फंदा भी सीधा बिनेंगे। ऊन ऐसे सिलाई पे लपेट के जाली बनाने का करेंगे। और अब ये जो तीन फंदे हमारे हैं यहाँ पे देखिए, ये एक उल्टा, एक सीधा और ये एक उल्टा, तो इसको हम इस तरीके से सिलाई पर उतार लेंगे। यहाँ पे ये फंदा हम सीधा बीनेंगे और इसके ऊपर से इन दोनों फंदों को ऐसे सिलाई के ऊपर से गिरा देंगे। फिर यार्न ओवर करेंगे यानी जाली बनाएँगे, एक सीधा बीनेंगे, फिर यार्न ओवर करेंगे, फिर देखिए ये दो फंदे इस तरह से एक फंदा बीनेंगे और इन दोनों फंदों को इसके ऊपर से गिरा देंगे जैसा हमने पिछली बार किया था। फिर सिलाई पे फंदा लपेट के एक सीधा, फिर सिलाई पे फंदा लपेटेंगे, दो फंदा ऐसे सीधा जैसे हम बिनते हैं इसको उतार लेंगे इस तरह से। ये एक फंदा सीधा और ये जो है हमारा दोनों फंदा इस फंदे के ऊपर से सिलाई के ऊपर से गिरा देंगे। फिर ये एक फंदा लपेट के जाली बनाएँगे, एक सीधा, फिर से फंदा लपेटेंगे और ये एक बार फिर से अपना रिपीट पैटर्न करेंगे, ये सीधा और इसके ऊपर से गिरा देंगे, जाली बनाएँगे और दो सीधा। ये देखिए ट्वेल्थ रो हमारा जो है बारहवीं सिलाई पूरा उल्टा उल्टा। अब इन्हीं को हम रिपीट करते हुए अपना पैटर्न जो है वो बना लेंगे। ये देखिए ये जो जाली है और जो हमने तीन का एक किया है, ये सभी फंदों को हम इस तरीके से उल्टा उल्टा बिन लेंगे। ये देखिए, तो ये हमारा जो पैटर्न है वो बनके तैयार हो जाएगा। इन्हीं बारह सिलाइयों को हम रिपीट करते जाएँगे तो हमारा डिजाइन फिर से बन जाएगा। तो मुझे उम्मीद है देखिए आपको ये डिजाइन जरूर पसंद आएगा। अगर आपको ये डिजाइन पसंद आता है तो आप इसको जरूर लाइक करिएगा, अपने दोस्तों में शेयर करिएगा और मेरे चैनल को यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर करिएगा। मिलूंगी मैं अगले वीडियो में किसी नई डिजाइन के संग, तब तक के लिए बाय।